आज आमने बात कर रहे हैं इंट्राडल की एक बहुत फंटास्टिक सी मेथड्स है उस मेथड्स को अगर आपने यूज किया तो कम्फेटेबली एक न्यू कमर भी प्रॉफिट बना सकता है देखिए सिंपल चीजें भी उतनी ही एफेक्टिव हो सकती है अगर आपका प्रोच सही है आजकल ज्यादा प्रॉब्लम में लोगों को कॉंप्लिकेट हो जाने की वो चीजों कॉंप्लेक्स कर लेते हैं बले उससे कोई रिजल्ट नहीं आए लेकिन उनको अच्छा लगता है थोड़ी संतुष्टी मिलती ही शायद यहां आया कुछ खास कर लिया तो इंट्राटे ट्रेडिंग के लिए आप गूगल सर्च में लिखेंगे नियर फिफ्टी टूविक हाई थियोरी यह है कि फिफ्टी टूविक हाई के करीब अगर दुबारा स्क्रीप आई है तो हाई को ब्रेक करेगी और एक नया हाई बनाएगी इस दोरान आपको 10-15% का प्रोफिट मारजिन निकालने की आराम से मौका मिल जाएगा तो इसको हम नियर फिफ्टी टूविक हाई लिख के जब देखते हैं तो आपको कई सारी वेबसाइट्स पे स्क्रीनर मिलेगा जहां उऐ इंट्राडे और बावन अथों का स्केल एक साहँ दिखा रहा है तो आपने में के स्केल में देखा कि कोई स्टॉब अपने है पे ही खड़ा है आज के दिन और बावनफतों के हाई की करीब तो हे nih क्योंकि इस दिश्ट ही वही है तो अगर आज ही ये आजगत की इंट्राडे कि हाई की करीब खढ़ा है शेयर में पार ऐए रहने का मतलब क्या है हाई का हिज पे बने रहने का मतलब यह है कि अभी तक उस स्टॉक में बाइंग ही बनी हुई है, सेलिंग नहीं हुई है, अगर प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो जाती, तो आपने हाई से काफी नीचे आ जाता, आधाप 1%, 2%, 3% तक नीचे आ जाता, लेकिन लेस देन हाफ परसेंट करीब है, तो इसका मतलब फिर से हाई तोड़के नाया हाई ब करीब देख रहे हैं, तो सीधे-सीधे आपको तीन-चार शेयर में पर नज़र आए, अगर वालग-अलग सेक्टर के हैं तो अच्छी बात है, और यह देख लीजे कि उसका हाई का वेल्यू दूसरे स्केल में दिया हुआ है, अगर हाई का वेल्यू बहुत जाद दूर नह हाई बनाते हैं, और ऐसे में कई बार गेप अपनिंग ही हो जाती है, हाई की करीब बंद हो रहा है, अगले दिन खुला ही एक नया हाई बनाते हुए उसके बाद नहीं चला, तो लोग जब सिर्फ इंट्राडे में यह सोचते हैं कि आज बेज देता हूं, कल सुबह फिर से से खरित के फिर से तेजी कर लूँगा, कई बार चूप जाते हैं, क्योंकि स्टॉप मौका नहीं देता, तो आज बंद हुआ है, और कल गेप खुल गया, और फिर महा से सिधा लुड़ा गया, यह पॉसिबिटी हो सकती है, तो आपको यह सिंपल सी चीज चुननी है, यही हम अपलाई कर सकते हैं, सेलिंग के लिए भी, जहां पर आपको स्टॉप 52 विक लो के करीब, दिखे और इंट्राडे लो पे भी खड़ा है, उसको सेलिंग भी किया जा सकता है, अगर हम दोनों चीज साथ में कर पाएं, तो हमेशा जादा सेफ रहेंगे, क्योंकि एक तरीक आप ही बाइंग एक्टिवेट होने के बजाएं सेलिंग एक्टिवेट हो जाएगी, और आप प्रत्याशित रूप से, चाहें आपने ये सोचा हो नहीं सोचा, सेलिंग के ट्रेड एक्टिवेट होंगे, और अपोजिट साइट से आपको एक बड़ा प्रॉफिट मिलेगा क्योंकि जब भी बाजार में लोगों को उमीद नहीं है कि अब बाजार नीचे जाएगा, तब बाजार नीचे गिरेगा, और जटके से गिरेगा, बहुत ज़दा गिरेगा, फिर बले ही रिकवर करके आगे फिर तेजी कंटीनियू हो जाएगा, तेजी के दिनों में लोग इस method को summarize कर देता हूँ, आप नियर 52 विक हाई पर जा रहे हैं, प्रॉफिट अटेंडी टीवी में, वहाँ पर आपने बावन अपतों के हाई का स्केल और इंट्राडे के हाई का स्केल ग्राफिकली दिया हुआ है, आपको इंट्राडे हाई पर जो भी खड़े हैं, इसे तीन करेंगे ही, क्योंकि वो तो बहुत जरूरी है, हम जो कुछ बोलते हैं, वो आप गलत भी समझ सकते हैं, आपने अपने अनुभव के इस तर पे, कई बार मैंने देखा हैं, ट्रेडर्स कुछ गलत मतलब निकाल के, दो से तीन महीने तक गलत प्रैक्टिस कर रहे हैं, और फि झालकी बार का शोले में तू ओख ग्यार का रहे हैं, या रहे हैं, झालकी बार कि बन कोुछ बार क्या हैं, जो एक हैंपने बार क्यातर, भी कर प्रेण